अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel, मैं रुबीना। और आज मैं आप लोगों के साथ एक डाइट प्लान शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, मैं नहीं बना रही थी क्योंकि व्यूज़ नहीं आते हैं तो फिर अच्छा नहीं लगता वीडियो बनाना। इतनी मेहनत करो व्यूज़ ना आए तो फिर बेकार ही है। लेकिन आप लोग में से कुछ लोग हैं बहुत ज़्यादा कह रहे थे, तो इसलिए मैं आपसे मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक छोटी सी वीडियो शेयर करूँगी जिसमें कि रेसिपी भी है, बाकी मैं ऑप्शन भी बताऊँगी, आप अपने हिसाब से बना के खा सकते हैं। साथ में आप तीन से चार लीटर पानी भी पिएँ और कम से कम चालीस से पैंतालीस मिनट की वॉक, एक्सरसाइज जो भी आपको सही लगे, जिसे फिज़िकल एक्टिविटीज़ भी करते रहेंगे और हेल्दी खाएंगे तो आपका वेट बहुत अच्छे से लूज़ होगा। तो ये सुबह उठ के मॉर्निंग ड्रिंक जैसे कि मैंने बताती हूँ हर वीडियो में, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कुछ नहीं तो खाली गर्म पानी ही पीजिए, दो गिलास डेढ़ गिलास, लेकिन सुबह उठ के पानी पीना जिसे बहुत ज़रूरी है। तो ये मैं वैसे ज़्यादातर ये नींबू पानी ही लेती हूँ, तो आधा नींबू और इसमें मैं एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर डाल के गुनगुने पानी में ले रही हूँ। आप जो भी ड्रिंक लेना चाहें, जो भी आपको सूट करे वो आप ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो मैं बता रही हूँ वही लें आप। आप मेरे चैनल पे बहुत सारी मॉर्निंग ड्रिंक की रेसिपी है, आप लोग दे उसमें से भी देख के कोई भी पिक कर सकते हैं। जो भी आप लें कम से कम दो हफ्ते यूज़ करें, उसके बाद ही चेंज करें, क्योंकि एक दो दिन लेने से फ़र्क नहीं पड़ता है और पता भी नहीं चलता है कि कुछ हुआ या नहीं, जब तक कि आप दो हफ्ते उसको लेंगे नहीं, जब तक कि आपकी बॉडी को कुछ दिखेगा नहीं फ़र्क। तो और हाँ, ड्रिंक लेने से ही नहीं होता है, साथ में आपको पूरा दिन भी हेल्दी खाना है, जब ही आपका वेट लूज़ होगा। ये नहीं कि आप कितनी भी ड्रिंक ले लेंगे और साथ में हेल्दी नहीं खाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो उसके जैसे आप सुबह का जब ड्रिंक ले लें उसके बाद कम से कम चालीस से पैंतालीस मिनट का गैप करें, एक घंटे का हो सके तो गैप करके उसके बाद अपना नाश्ता लें। नाश्ते में आप हेल्दी जो भी बनाना चाहें खा सकते हैं। ये मैंने चीला भी इसकी रेसिपी शेयर करी थी, ये भी चीला बना के खा सकते हैं, क्योंकि इसमें मैं जैसे मैंने बताया कि ये प्लान High Protein प्लान है, तो इसमें मैंने ये बेसन का चीला है, तो चने का बेसन और पनीर। तो इसके साथ चाय थोड़ी सी है, क्योंकि चाय के बिना बहुत ज़्यादा अस्सी नब्बे परसेंट लोग ऐसे हैं जो चाय के बिना नहीं रह सकते। तो सुबह एक कप लो फैट मिल्क की आप बना के पी सकते हैं, लेकिन चीनी मत यूज़ करिएगा। चीनी की जगह पे आप जैगरी थोड़ी सी डाल सकते हैं, हो सके तो फीकी पिएँ तो ज़्यादा बेहतर है। थोड़े दिन आपको लगेगा कि नहीं पी पाएंगे, लेकिन बाद में पी लेंगे, आदत पड़ जाती है, फिर आप मीठी नहीं पी पाएंगे, जैसे मेरी की आदत पड़ चुकी है। चीला ये मैं देखिए मैं फटाफट दिखा देती हूँ। चीले में ये स्टफिंग में सब्जियाँ हैं, पनीर है, इसमें थोड़े से मैंने स्पाइसेस डाल के इसको अच्छे से स्टफिंग बनाई है। और ये चीले के लिए मैंने बेसन यूज़ किया है, बेसन और सूजी। इसकी रेसिपी, डिटेल रेसिपी की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप लोग ज़रूर चेक कर लीजिएगा। बाकी और भी चीले की रेसिपी है वो भी देख सकते हैं। बाकी अपने हिसाब से भी आप कोई भी High Protein रेसिपी बना के खा सकते हैं, आपके ऊपर है जो भी आपको सही लगे।
एक डेढ़ घंटे का गैप करके आप एक कप ग्रीन टी ले सकते हैं। और ग्रीन टी की रेसिपी मैं आगे हूँ, पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। आगे रेसिपी है, आखिर में मैंने डाल दी है। तो आप वैसे भी लूज़ वाली बना के पियेंगे तो उसकी गुडनेस और अच्छी हो जाती है, बढ़ जाती है। अगर बैग वाली लेते हैं तो पानी गर्म करिए, उसमें डाल के डायरेक्ट ले सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग मुझसे पूछते हैं ग्रीन टी कैसे बनाती हैं। मैंने बहुत सारी वीडियो में शेयर भी कर रखा है। तो आप ग्रीन टी के साथ आप चाहें तो कोई भी फ्रूट स्ट्रॉबेरी ले सकते हैं, ऑरेंज ले सकते हैं, जो भी आपको सही लगे। लेकिन अगर भूख लगती है तो नहीं भूख लगती है तो खाली आप ग्रीन टी ले लीजिए, वही सही है। फिर उसके बाद लंच की बारी आ जाती है। लंच में हम स्मूदी लेंगे क्योंकि हमारा नाश्ता थोड़ा सा हैवी हो गया है, चीला है। चीला आप जैसे मैंने एक चीला लिया है, लेकिन आप चाहें तो दो चीले भी खा सकते हैं। लेकिन मेरी थोड़ी सी आदत पड़ गई है, मैं जैसे कम खाते खाते तो मैं एक पराठा या एक चीला ही लेती हूँ। तो आप दो चीला आराम से खा सकते हैं। तो जैसे नाश्ता थोड़ा हैवी हो जाता है तो आप लंच जो करें तो थोड़ा सा उसको लाइट कर दें, स्मूदी ले लें, फ्रूट ले लें, फ्रूट चाट बना के ले लें, जो भी आपको सही लगे। तो मैं ये स्मूदी बीटरूट और एप्पल की स्मूदी है तो इसकी रेसिपी मैं शेयर करने जा रही हूँ। बाकी और भी जो स्मूदी मेरे चैनल पे उसमें से भी आप कुछ भी ले सकते हैं। बाकी आप चाहें तो फ्रूट चाट बना के ले सकते हैं, खाली फ्रूट वैसे खा सकते हैं। तो ये मैंने हाफ़ बीटरूट लिया है, हाफ़ एप्पल लिया है और थोड़ा सा मैंने अदरक का टुकड़ा ले लिया है, हल्का सा, आधे इंच से भी कम है। और दो तीन कतरे नींबू के डालेंगे हल्का सा फ्लेवर के लिए। आपको नींबू अगर नहीं सूट करता है तो उसको स्किप भी स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको एक ब्लेंडर में डाल के इसे बीटरूट डाल दिया है और एप्पल डाल दिया है। और बीटरूट जानते हैं जिसे स्किन के लिए बहुत, स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आप इसको डेली लेते हैं जैसे तो आपकी स्किन भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है, ग्लो करने लगती है। तो हो सके तो बहुत से लोग इसका जूस लेते हैं, स्मूदी लेते हैं, लेकिन मेरे लिए इस जूस से ज़्यादा अच्छा मेरे लिए सही है कि स्मूदी लें। जूस क्या होता है, जूस की में हल्का सा जूस, बहुत कम जूस निकलता है चुकंदर से, तो और बाकी फ़ाइबर इसका निकल जाता है, फेंकना ही पड़ता है। तो आप चाहें तो इसी तरह ब्लेंड करेंगे तो आपको सारा फाइबर भी मिलेगा, इसका जूस भी मिल जाएगा। और थोड़ा सा मैं देखिए इसमें दालचीनी का दो तीन चुटकी, जैसे दालचीनी का पाउडर है, आपके पास नहीं है तो स्टिक डाल के ब्लेंड कर सकते हैं। फिर इसमें आधा गिलास पानी डाल के इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। आप चाहें तो इसको आलमंड मिल्क में भी ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन पानी में ये वाली स्मूदी पानी में ही सही लगती है तो पानी में कर सकते हैं। या तो आपके पास नारियल पानी है तो नारियल पानी में तो फ्लेवर जैसे टेस्ट थोड़ा सा और अच्छा आएगा उससे। लेकिन वैसे तो मैं पानी में ही कर रही हूँ, आप भी पानी में ले सकते हैं। अगर आपको इसमें मीठा कम लग रहा है तो एक चम्मच शहद डाल सकते हैं, वरना डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बीटरूट इस टाइम मीठी आ रही है और एप्पल भी मीठा है तो डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर बहुत से लोग नहीं ले सकते हैं तो इसमें एक चम्मच शहद डाल के आराम से ले सकते हैं, लेकिन हो सके तो शहद ना डालें।
फिर शाम की चाय में ये ब्लैक कॉफ़ी है, थोड़े से नट्स हैं, आप ले सकते हैं, क्योंकि शाम में ही ज़्यादातर लोग जिम जाते हैं या तो वॉक करते हैं, क्योंकि मैं भी इस टाइम शाम में ही करती हूँ। मैं डेढ़ घंटे की पौने, डेढ़ पौने दो घंटे की वॉक करती हूँ, सात से आठ किलोमीटर, तो मैं कॉफ़ी ले लेती हूँ। तो आप कॉफ़ी ले सकते हैं या टी ले सकते हैं, जो भी आप black black tea black coffee आपके ऊपर है। लेकिन अगर ब्लैक वो कॉफ़ी और टी के बिना आप रह सकते हैं तो आप इस टाइम नारियल पानी ले सकते हैं, बहुत अच्छे आ रहे हैं तो वो भी ले सकते हैं आप, जैसे आपको सही लगे। फिर उसके बाद डिनर में हम ये मैंने सैलड बनाया बनाया था, ब्रोकली और चिकन का सैलड, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसकी रेसिपी भी आप लोग ज़रूर देखिएगा, इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, दोनों का, चीले का और इसका। तो आप डिनर में ये ले सकते हैं। बाकी एक दो दिन में और भी चिकन की रेसिपी डिनर के लिए मैं और भी अपलोड करूँगी, तो आप उसमें से कुछ भी ले सकते हैं। बाकी मेरे चैनल पे बहुत सारे डिनर की चिकन की रेसिपी है, हाई प्रोटीन रेसिपी है, तो उसमें से भी आप कुछ भी ले सकते हैं। तो मैं लिंक देखूँगी, ज़्यादातर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी डिनर के लिए ऑप्शन में बहुत सारे, तो आप उसमें से ले सकते हैं। उसके बाद एक घंटे के बाद आप एक कप ग्रीन ग्रीन टी फिर से ले लीजिए। और ग्रीन टी की रेसिपी मैं आगे शेयर करती हूँ कि जैसे मैं कैसे बनाती हूँ। मैं तो बहुत सारी वीडियो में वैसे तो बता रखा है, लेकिन फिर भी लोग पूछते हैं, तो इसलिए मैंने सोचा इसमें ऐड कर दूँ। तो ग्रीन टी बनाने के लिए देखिए, लूज़ ग्रीन टी वैसे बैग वाली आसान होती है, गर्म पानी करो डालो पी लो, लेकिन अगर लूज़ वाली उसमें थोड़ा सा आप ऐड वैड करके अच्छे से बनाएंगे तो उसकी गुडनेस बढ़ जाती है। तो आप इस तरह से भी बना के ले सकते हैं। देखिए मैंने एक मग भर के पानी डाल दिया, इसमें थोड़े से अदरक के टुकड़े कूट के डाल दिया और दालचीनी का छोटा सा स्टिक है वो डाल दिया है, दो लौंग डाल दिए, चार पांच काली मिर्च डाल दिए। और जैसे कि मौसम थोड़ा सा भी गर्म हो रहा है ना, तो इसलिए मैं पुदीना यूज़ करती हूँ, मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है। तो पुदीने से जैसे थोड़ी सी अंदर से ठंडक आपको मिलेगी और ये थोड़ा अच्छा सा फ्लेवर भी, रिफ्रेशिंग सा फ्लेवर भी आ जाता है। तो आपके पास हो तो आप लोग ज़रूर ऐड करें, बहुत अच्छा लगता है। और ग्रीन टी जैसे बहुत कड़वी लगती है ना, तो जब सब चीज़ें डाल के बनाते हैं ना तो उससे टेस्ट थोड़ा अच्छा हो जाता है, बहुत ज़्यादा कड़वी नहीं लगती है। तो इसको दो मिनट के लिए स्लो आंच पे अच्छे से उबाल लेंगे कि सारे जैसे सबके अर्क पानी में आ जाएं अच्छे से। जैसे थोड़ा सा मैंने फुल मग भर के पानी डाला था तो आधे से थोड़ा सा बचेगा जब तक पकाएंगे। फिर इसमें आधा चम्मच ग्रीन टी लूज़ वाली डाल दी है, डाल के तुरंत गैस बंद करके इसको ढक के दो तीन मिनट के छोड़ देंगे, उसके बाद छान लेंगे। ग्रीन टी बन के तैयार है। बस इसमें कुछ ऐड मत करिए, जैसे बहुत से लोग हैं ग्रीन टी पीते हैं, शहद ज़्यादा डाल के पीते हैं, शहद वहद में भी तो कैलोरी होती है, तो इसलिए हो सके तो ऐसे ही पीजिए। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।